मैं, यहाँ मूविंग स्टेप अहेड दोवनी से मिली वापक पने वाली आपकी क्या करने चाहिए कि इतना बड़ा स्ट्रॉंग स्टेप होगा और कितना जाले इंप्रेंसिव होगा यह स्टेप आपके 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 चलगे हाल ही में मैंने जुहू पुलीस स्टेशन पर मीटू आरोपी साजित खान के खिलाफ एक शिकायत दर्ज की थी जिसके चलते पुलीस ने मुझको बुलाया मेरा बयान दर्ज करने के लिए 29 अक्टोबर के दिन जब मैं जुहू पुलीस स्टेशन गई अपना बयान दर्ज करने तब मुझसे पहले कहा गया था कि इन्वेस्टिकेटिंग ओफिसर आयो इस केस के वहाँ पर उपस्तित नहीं थे मैंने एक महिला पुलीस अधिकारी की मांग की मुझसे कहा गया था कि उस समय वहाँ पर कोई महिला पुलीस अधिकारी उपलब्द नहीं थी तब मैंने वहां के SI senior inspector से ये गुजारिश की कि तुरंट एक महिला पुलीस अधिकारी का प्रबंद किया जाए एक मीटू विक्टिम का बयान दर्ज करने के लिए मुझे कुछ घंटे वहाँ पर इंतिजार करना पड़ा तकरीबन रात के आठ बजे महीला पुलीस अधिकारी मेगा मैम PSI पुलीस सब इंस्पेक्टर मेगा मैम ने मेरा बयान दर्ज किया और मुझे इंवेस्टिगेटिंग आफिसर P.I. महरे सर के पास लेकर गई जहां जाकर मैंने इंवेस्टिगेटिंग आफिसर से निवेदन किया कि तत काल पुलीस कारवाई शुरू हो मीटू आरोपी साजित खान के खिलाफ उसके अगले दिन हमने देखा कि राखी सावंत मोटर माउथ पौटी माउथ राखी सावंत मीडिया के सामने आकर कहने लगी कि पुलीस ने शेलिन चोपरा का बयान लेने से इंकार किया उसने बताया कि क्योंकि उसके भाई मीटू आरोपी साज़त खान निर्दोश है इसलिए पुलीस ने शेलिन चोपरा का बयान लेने से इंकार किया उसकी इस बात में जरा भी सच्चाई नहीं है जैसे कि मैंने पहले कहा 29 अक्टोबर की रात लगभग 8 बजे के आसपास PSI मेगा मैम ने मेरा बयान दर्ज किया मेरे पास पुलीस कंप्लेंट की कॉपी है जो मैं आप सब को कुछ देर में दिखाऊंगी हमने देखा है कि जब जब यौन शोशन का विरोध कोई करता है खास तोर पर बॉलिवूड में तब तब राखी सावंत और राखी सावंत जैसे कॉक्रोजिस और किडे मकोडे तो रंद खड़े हो जाते हैं यौन शोशन का विरोध करने वालों का विरोध करने के लिए अब सवाल ये पैदा होता है कि आखरकार इन लोगों की मानसिक्ता ऐसी क्यों है ये लोग यौन शोशन का विरोद न करके, यौन शोशन का विरोद करने वालों का विरोद क्यूं करते हैं? क्यूं? आखिर ऐसी क्या मजबूरी है? समझने वारी बात ये है कि राखी सावंत और उसके जैसे लोग इस इंडस्ट्री में और इस जिंदगी में इतनी बार यूज और अब्यूज हुए हैं कि आज जब किसी महिला का यौन शोशन होता है या किसी बच्ची का बलातकार होता है तो उन्हें कसूरवार वो महिला बच्ची लगती है जिसका यौन शोशन या बलातकार होता है उन्हें कसूरवार यौन शोशन करने वाला या बलातकार करने वाला बिलकुल नहीं लगता है ये बहुत ही शर्मनाख है दुर्भाग्यपून हैं और निंदनिया हैं यहां पर हम इनकी मांसिक्ता पर रोशनी दालकर इन्हें स्टड़ी कर सकते हैं क्यों ये लोग यौन शोशन का विरोध नहीं करते हैं क्यों दिकत क्या है क्या कोई मजबूरी है क्या कोई प्रेजर है क्या इन्हें लगता है कि किसी खान को खुश रखने के लिए इन्हें ड्रग कल्चर को रेप कल्चर को बढ़ावा देना चाहिए क्या इस तरह का दबाव है इन पर ये मेरी समझ के बाहर है जब जब मैंने यौन शोशन के खिलाफ आवाज उठाई चाहे वो पिछले साल क्यू ना हो राजकुंद्रा के खिलाफ चाहे वो इस साल क्यू ना हो मीटू आरोपी साज़त खान के खिलाफ हमेशा र आकर यौन शोशन का विरोध करने वालों का विरोध करके ये साबित करते हैं कि यौन शोशन करना मर्दों का जन्म सिद अधिकार होता है ये लोग पेट्रियार्की को बढ़ावा दे रहे हैं ये लोग नहीं चाहते हैं कि हमारा समाज स्वच बने ये लोग नहीं चाहते हैं कि भारत में स्वच अभ्यान हो हाली में राखी सावंत ने अपने इंटर्व्यू में ये कहा कि वो शेरलिंग चोपरा को फोर देगी शेरलिंग चोपरा को उल्टा लटका देगी उसको मैं बता दूं कि हमारा संभिधान हमें किसी को भी जान से मारने की धमकी देने की इजासत नहीं देता है और इसके चलते, मेरी legal team ने, Falcon Legal ने, इन धाराओं के तहत, 499 defamation, 500 punishment for defamation, 509 word, gesture or act intended to insult the modesty of a woman, 503 criminal intimidation. इन IPC धाराओं के तहत, राखी सावन्थ के खिलाफ एक शिकायत दर्ज की, जो हो पुलीस चौकी में. आप देख सकते हैं? पुलीस complaint against मिस्स राखी सावन्थ. पॉटी माउथ राखी सावन्थ. इस बात है, किसी को हो जो है, जो किसी को बहुत लगता बीध्य काथ, पैले शौन हेगे असितर हों लेक्ती को उक्ती हैं. मेरे कई दोस्त शुब चिन तक मुझे ये बोलते हैं कि शेलिन वाइड जब हाथी चलता है तो कुटे भॉंगते हैं तो इसमें बुरा मानने वाली क्या बात है बुरा मानने वाली बात ये है कि ये जो कुटे हैं जो टॉमी इंडस्ट्री ने पाल रखे हैं ये बड़ी होश्यारी से, समझतारी से मीटू विक्टिम्स की अखंडता और विश्वसनियता को खारिज करने के लिए इस तरह के कॉमेंट्स या इस तरह की टिपनी देते हैं जैसे अरे शेरलिन चोपरा तो पॉर्ण स्टार है, अरे वो तो वैश्या है, अरे वो तो ये है, अरे वो तो वो है आप सब को बता दूँ कि राखी सावंत जो एक बद्जात और बद्दिमाग औरत है, उसका मोडस ओपरांडी है क्या? लाक्शरी होटेल्स में जाकर प्राइवेट इवेंट्स करना और करवाना ये है उसका मोडस ओपरांडी और क्या करती है वो जिन्दगी में? आए दिन सब्सक्रिप्शन पर बॉइफ्रेंड और हस्बेंड बनाती है, उन्हें लूट लूट के कंगाल बनाकर छोड़ती है ये है उसके जीने का तरीका, हम सब जानते हैं कि वो एक नंबर की भीक मंगी है जूट मूट का ड्रामा करके लोगों से भीक मांग कर अपना गुजरा करती है और आजकल किस खान के टुकडों पर पल रही है, ये हम सब जानते है तो सोचने वाली बात ये है कि आखिरकार ये जो नेक्सिस है फिल्म इंडस्ट्री में ये रेप कल्चर को, ड्रग कल्चर को, सेक्सिजम को, नेपोटिजम को बढ़ावा क्यों दे रही है और हम इस गंद को कब तक बरदाश करें ये भारत देश है, ये समविधान की अनुसार चलता है यहां पर यौन शोशन का विरोध होता है, यौन शोशन करने वालों का विरोध होता है ये भारत देश है, यहां पर महिला को लक्षमी मानते हैं यहां पर महिला को जैसे दूसरे देशों में खास तोर पर अफगानस्तान में सेक्स मशीन माना जाता है वैसा यहां पर बिलकुल नहीं होता है यहां पर लक्षमी को, महीला को माण सम्मान दिया जाता है हमारे देश के प्रधान मंतरी यह मानते हैं कि महीला का सम्मान होना चाहिए अपमान नहीं हमारी राश्ट्र पती कोई और नहीं बलकी एक महीला है द्रौपती मुर्मुजी तो जिस देश की राष्ट्रपती एक महिला है और जिस देश के प्रधान मंत्री जोर जोर से नारे लगा कर कहते हैं कि महीला का मान सम्मान होना चाहिए सतकार होना चाहिए उस देश में हम देख रहे हैं कि योन शोशन को बढ़ावा दिया जा रहा है योन शोशन करने वालों को सेलिब्रिटी मारा जा रहा है आखिरकार इसी क्या मजबूरी है बिग बॉस की जो वो मीटू आरोपी साज़त खान को अपने घर से बेदखल नहीं कर रहे हैं क्यूं वो क्या साबित करना चाह रहे हैं क्यूं बिग बॉस की दिल में मीटू के पीड़त महिलाओं के प्रती सहनुभूती नहीं है क्यूं हम इंसाफ की गुहार लगाने कहा जाएं मैंने एक पत्र लिखा है माननिया श्री एकनाथ शिंडिस सर के लिए उसमें मैंने लिखा कि सर मैं आपकी बेटी हूँ मैं आपकी बेहन हूँ ना सिर्फ मेरे साथ बलकि कई महिलाओं के साथ गलत हो रहा है और हमारा जो आरूपी है जो मोलेस्टर है वो कहीं और नहीं बलकि बिग बॉस के घर में आराम फर्मा रहा है तो सर मेरी गुजारिश है आपसे कि प्लीज आप हम पीडित महिलाँ को इनसाफ दिलाएं बहुत जल्द मैं जाने वाली हूँ माननिय मुख्यमंत्री जी से मिलने के लिए माननिय राजिपाल जी से मिलने के लिए और अपनी लीगल टीम के साथ सला मशवरा करके मैं बहुत जल्द एक मूर्चा खुलने वाली हूँ और आपके माध्यम के अनुसार मैं उन तमाम महिलाओं से पुरुशों से निवेदन करती हूँ हाथ जोड़ कर कि यदि आप यौन शोशन के खिलाफ हैं यदि आप यौन शोशन करने वालों के खिलाफ हैं तो आप बे जिजग हमारे इस आंदोरन में भाग ले सकते हैं इस मुहीम में आप हमारा साथ दे सकते हैं ताकि आगे चलकर आपके सामने इस तरह कोई महिला बैठ कर इनसाफ की गुहार ना लगाए यौन शोशन के लिए यौन शोशन करने वालों के लिए यौन शोशन के खिलाफ इस तरह की गुहार ना लगाए ताकि वो नौबत ही ना आए यह बहुत ही चौकाने वाली बात है हौली वोड में हारवे वेंस्टेन जो एक मीटू आरोपी है उसको करीब करीब 23 साल की सजा हुई इस समय वो जेल के सलाखों की पीछे है वो किसी रियालिटी शो में आराम नहीं फर्मा रहे है लेकिन यहां बॉलिवोड की मीटू आरोपी साजित खान को सेलेबरिटी स्टाटस दिया जा रहा है मेरी गुजारिश है सल्मान खान सर से की कुछ देर के लिए अपनी दोस्ती यारी ज़रा साइड में रखें कुछ देर के लिए और यह सोचें कि अगर हम उनकी बेहने होती अगर हम उनकी अपनी होती तो क्या वो कोई स्टैंड नहीं लेते हैं क्या वो हमारे मुलेस्टर मीटू आरोपी साजित खान को धक्के मारके बिग बॉस के घर से बेदखल नहीं करते हैं क्या एक महिला के लिए स्टैंड लेना जरूरी नहीं है क्या दोस्ती यारी निभाना महिलाओं के हक से ज्यादा जरूरी है मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि ऐसी क्या मजबूरी है जिसके जलते सब खामोश है सिल्मान खान सर्स खामोश हैं बिग बॉस के मेकर्स खामोश हैं पुलीस खामोश है हम किस तरह का मेसेश दे रहे हैं समाज को जब जब मैं इंसाफ के गुहार लगाती हूँ राखी सावंथ जैसे कीडे मकोडे सामने आकर कहते हैं अरे ये तो पॉर्ण स्टार है अरे ये तो वैशिया है आप मुझे बताईए क्या समभेधान ये कहता है कि वस्त्रहीन होना रजामंद होने के बराबर है वस्त्रहीन होना अलग है रजामंद होना अलग है अगर कोई महीला वस्त्रहीन होकर सड़क पर चल रही होती है इसका मतलब ये नहीं है कि वो रजामंद है इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी पुरुश या कोई भी इंसान उसको हाथ लगा सकता है या छेड़ सकता है हमें ये समझना चाहिए कि nudity does not tantamount to consent जिस्म के नुमाईश करना रजामंद होना नहीं होता है लेकिन क्योंकि ये लोग अनपढ हैं गवार हैं जाहिल हैं इसलिए ये लोग इस तरह के टिपणिया हर आए दिन करते रहते हैं सव देट किया फिर्फों नारी जिए डिलीट किया इसने उनोंने काया कि वश आपको INcanbecause did जे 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 वह स्क्रीन शय़ है मेरे पास जे जे आपने ुझे-डराई को उड़ाई कोयी और इसके कारण शायद वें आफका कॉन्ट्रें अजब नहीं किFr mission देखिए इस समय राखी सावन्थ पॉटी माउथ राखी सावन्थ अशलील घटिया जलील घिनौनी बदसाद बदिमाग राखी सावन्थ टॉमी बनी है और जो कोई भी उसकी और हड़ी फेकता है उसके लिए वो भॉंखना शुरू करती है तो कभी साजित खान के लिए भॉंखती है कभी राखकुंद्रा के लिए भॉंखती है वो कह रही है कि उसने मेरे अशलील वीडियोज देखे हैं तो मैंने उसके सामने ये सवाल रखा कि वो अपने फैंस को, दर्शकों को, मीडिया को क्यों नहीं बताना चाह रही है कि उन वीडियोस के निर्देशक और निर्माता कौन है? वो बताए, वो आधी अधूरी जानकारी क्यों दे रही है? वो पूरी जानकारी क्यों नहीं देना चाह रही है? वो बताए, खुल कर बताए, कि जिस वीडियोस का वो जिक्र कर रही है, उन वीडियोस के निर्देशक निर्माता कोई और नहीं, बलकि उसके भाई सहब राशक अनुचित होगा क्योंकि राजकुंत्रा को वो भाई मानती है तो मेरा आप सब से निवेदन है कि आप सब अपने कान और आंख खुले रखें और देखें कि क्या हो रहा है इस समाज में, इस इंडस्ट्री में अगर वो सच में लीगल नूटिस भेजना चाहरे हैं तो बेशक भेजें मेरी लीगल टीम इंतजार कर रही है उस नूटिस का जवब देने के लिए लेकिन इस तरह की चेता आपनी देने के बाद, उस चेता आपनी को डिलीट करना, इसका क्या मतलब निकलता है क्या जोश में होश खोबैठे हैं, या उन्हें लगता है कि उनसे कोई गलती हो गई है खेर बरहाल जो भी बात है उन्हें सामने आकर सपश्टता से अपने बात रखनी चाहिए बताना चाहिए कि क्यों उन्होंने उस ट्वीट को डिलीट किया और ये भी बताना चाहिए कि क्यों मुंबाई क्राइम ब्रांच ने F.I.R. 26 अब्लीक 2021 के चलते उन्हें चीफ या की कंस्पिरेटर घोशित किया जी, थैंक यू राखी सावंद, पॉटी माउथ, मोटर माउथ, बदजात, बदिमाग, अश्लील, घिनोनी, घटिया, नीच, और क्या-क्या अज्जेक्टिव्स यूस करूँ है उसके बारे में, कम पढ़ रहे हैं तो ये महिला, पेड़ित महिलाओं के प्रती, सहनुभूती क्यों नहीं दिखा सकती है आखर, ऐसी क्या मजबूरी है, जिसके चलते हमेशा, चाहिए यौन्चोशन किसी का भी क्यों न हो, हमेशा वो कुसुरवार महिला को ही ठराती है वो कहती है कि क्योंकी महिलाओं छोटे कपड़े पहनते हैं, क्योंकी महिलाओं जिसम की नुमाईश करती हैं, इसलिए उनका यौन्चोशन होता है अरे कोई जाए उस बद्दिमाग, उस बदसात औरत से पूछे कि छोटी छोटी बच्चियों का रेप क्यों होता है छोटी छोटी बच्चियों के साथ यौन्चोशन क्यों होता है, कोई जाए पूछे उससे कौन साब वो कल हम लोग कुछ बहुत बढ़ा करने वाले हैं आपको जानकार ये दी जाएगी क्योंकि सल्मान खान ना हमारी बातों को अंसुनी कर रहे है तो हमें लगता है कि बिग बॉस की मेकर्स के खिलाब हमें मोचा खोलना चाहिए इसलिए क्योंकि इस समय हमारे आरूपी मीटू अक्यूस्ट साजित खान बिग बॉस के घर में आरां फर्मा रहे हैं और उन्हें वहाँ पर सेलेबिटी स्टाटिस दिया जा रहा है और ये हम पीरित महिलाओं के मुपर किसी करारा तमाचा से कम नहीं है तो हम शांती पूर्वक तरीके से कलर्स के आफिस के बाहर बैठ कर एक आंदूलन करना चाह रहे हैं मोल्चा खोलना चाह रहे है और तब तक हम वहाँ से हटेंगे नहीं जब तक कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री खुद आकर हमें ये आश्वासन ना दें कि इस पूरे केस की निश्पक्ष जांच बर्ताल होगी और आरोपी को जेल के सलाखों के पीछे बंद किया जाएगा जैहन